नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अखिल बारस्कर और आप देख रहे हैं Advantage and Technology channel. दोस्तों, काम इतना हो चुका है कि दिन में समय ही नहीं मिल पा रहा है कि आपको एक video बना के दे सकूं। तो इस प्रकार रात के जो है आठ बजे हैं और इसी video को बना के हम अपलोड कर देंगे। आपको सवेरे जो है, सवेरे तो नहीं मिलेगा क्योंकि दिन में अगर video पब्लिक करते हैं तो कोई देखता नहीं है, video की रीच ज़्यादा आती नहीं है। इसीलिए जो है इस ये जो video है आपको शाम में सात बजे या फिर साढ़े सात बजे मिल जाएगा हर संडे। हमने ये जो है टाइम डिसाइड किया है कि हर संडे हम क्या करेंगे, छः से लेकर सात, साढ़े सात या फिर आठ बजे के अंदर जो है video को पब्लिश कर देंगे। तो इस प्रकार जो है मैं नाइट में video एक टॉर्च लगा के बना रहा हूँ क्योंकि बहुत बाहर जो है बहुत ज़्यादा सन्नाटा है। खैर उससे आपको कोई मतलब नहीं है। अब ये सब मेरी प्रॉब्लम है क्योंकि बाहर की आवाज़ जो है आपको सुनाई ना दे, इसलिए मैं कार के अंदर जो है video बना रहा हूँ। फिर ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे video बना रहा हूँ क्योंकि इसके ऊपर बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चन किया था, लेकिन मुझे जो है आपको video बना के देना हो नहीं रहा था। लेकिन चलिए अभी मैंने सोचा कि मेरे दिमाग में आ गया है कि यार ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसीलिए आपने थंबनेल तो देख के समझ ही चुके हैं कि ये video के अंदर क्या होने वाला है और वेरी इंपॉर्टेंट है। और मैं video शुरू करने से पहले मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि इस ये जो नॉलेज है मुझसे बेहतर कोई नहीं बता सकता क्योंकि ये सारी चीज़ें मैंने प्रैक्टिकली की हैं, इसीलिए मुझे सब कुछ सारी चीज़ें इसके बारे में पता है। हमारा आज का जो टॉपिक है वो है कि हम जब भी कभी Submersible motor के अंदर pani यूज़ करते हैं तो pani की जगह पे हम coolant यूज़ करें तो क्या होगा, या फिर ऑयल जो इंजन के अंदर ऑयल आता है वो वाला ऑयल अगर यूज़ करेंगे तो क्या होगा, क्या उसके बेनिफिट होंगे, क्या उसके नुकसान होंगे। जैसा आप सोच रहे हैं वैसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। आप सोचते होंगे कि जो हम Submersible motor आती है इसके अंदर pani से बेहतर ऑयल काम करता होगा। सबसे पहले हम ऑयल के बारे में बात करेंगे कि ऑयल जो है अगर कोई Submersible motor के अंदर डालते हैं तो क्या होगा। Pani तो हर Submersible motor के अंदर आता है, ये कॉमन चीज़ है, हर एक Submersible motor के अंदर pani ही आता है। हम क्या करते हैं, पीने वाला जो pani हम इस्तेमाल करते हैं या फिल्टर वाला जो pani आता है या फिर जो बोतल वाला या बिसलरी वाला जो pani आता है वो जो है आज के दौर में 99% motor के अंदर यूज़ किया जाता है। लेकिन क्या होगा अगर हम उसके अंदर ऑयल डालें, या फिर क्या होगा उसकी जगह पे अगर हम coolant डालें। जो coolant भी होता है क्या होता है, कार के अंदर यूज़ होता है, ऑयल भी जो होता है वो कार के अंदर यूज़ होता है, और pani जो है हम बस pani पीते हैं और कुछ नहीं, pani भी वैसे कार के अंदर यूज़ होता है। तो क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या इसके नुकसान हैं, क्या इसके तोटे हैं, अभी हम बात करते हैं। चलिए अब सबसे पहले हम बात करते हैं ऑयल। ऑयल हमने Submersible motor के अंदर यूज़ करके देखा है कि उसको क्या होता है और क्या नहीं, उसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है। देखिए आप यही सोचते होंगे कि ऑयल एक लुब्रिकेंट है, ये जो है motor के अंदर बेरिंग और बुश को बचा के रखेगा। मतलब एक बार हम ऑयल डालें, जब जबकि pani अगर डालते हैं तो उसकी लाइफ छः सात साल, आठ साल, नौ साल, दस साल कुछ नहीं होता। अगर pani के जगह पे हम अगर ऑयल डालेंगे motor के अंदर तो कभी बुशिंग और बेरिंग ख़राब ही नहीं होगी, ऐसा हम सोचते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं मेरे दोस्तों।
बात ये होती है कि अगर हम ऑयल यूज़ करते हैं तो ऑयल की वजह से बेरिंग, बुशिंग तो कुछ नहीं होगा, लेकिन बेरिंग और वाइडिंग खतरे में आ जाता है। अब ये कैसे आता है? देखिए, ऑयल जो होता है वो कुछ इस प्रकार होता है कि हमारी जो मोटर हम जब कभी घुमाते हैं तो लगभग कभी-कभी आठ घंटे चलती है, कभी-कभी बारह घंटे चलती है, कभी-कभी सोलह घंटे चलती है, तो कभी-कभी चौबीस घंटे भी चलती है। क्या होता है कि हमारे मोटर का जो टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, लेकिन टेम्परेचर को ठंडा करने के लिए ऑयल इस्तेमाल में होता ही नहीं है, इसीलिए जो है ऑयल जो है मोटर के अंदर काम में नहीं आता है। हमने एक बार टेक्समो मोटर के अंदर उसकी बार बार बेरिंग और बुश ख़राब हो रहा था, इसलिए हमने सोचा कि चलिए अब हम ऑयल इसके अंदर डाल के देखते हैं। तो मुझे ठीक से याद नहीं है, लेकिन वो जो मोटर है वो जल्दी से जल गया, दो दिन के अंदर ही आ, मतलब हीट होके जल गया। और दूसरी जो बात है, बेरिंग भी थोड़ा सा ख़राब ही हुआ था, बुशिंग को कुछ नहीं हुआ था। लेकिन जो हम जैसा सोचते हैं कि ऑयल जो है वो लुब्रिकेंट का काम करेगा Submersible motor के अंदर, ये तो ठीक है कि लुब्रिकेंट का काम करेगा, लेकिन इसका एक प्रॉब्लम है कि ये हीट को मतलब हीट एब्जॉर्ब करता है और हीट को बढ़ाते जाता है। एक टाइम पे इतना टेम्परेचर हो जाता है कि वाइडिंग को और बेरिंग को भी जला देता है। इसीलिए Submersible motor के अंदर कभी भी ऑयल इस्तेमाल ना कीजिएगा। ये पहला काम है। अब दूसरा काम है कूलेंट। कूलेंट अगर Submersible motor के अंदर डालेंगे तो उसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है। तो कूलेंट अगर हम Submersible motor के अंदर डालेंगे तो फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, नुकसान कुछ भी नहीं है। वैसे तो नुकसान तो एक ही चीज़ का होता है, नुकसान वो होता है वो पैसों का, क्योंकि पैसों से ज़्यादा कूलेंट मतलब लगभग पाँच लीटर का कूलेंट लगेगा तो लगभग एक डिब्बा लगभग डेढ़ सौ या फिर दो सौ रुपये के आसपास आता है। तो दो सौ और दो सौ हमको क्या करना पड़ेगा, पाँच लीटर अगर कूलेंट बनाना है तो चार सौ रुपये चले जाएंगे। दो डिब्बे खरीदने होंगे और उसके जितना पानी है उतना फिर से डालना पड़ेगा। तो कभी-कभी कूलेंट जो होता है वो रेडीमेड भी आता है, रेडी टू यूज़ भी होता है। अभी वो कितने का आता है मुझे नहीं पता, लेकिन बस कूलेंट यूज़ करने का पैसों का प्रॉब्लम है और बाकी कुछ नहीं। इसके फ़ायदे क्या हैं? इसके फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। सबसे पहला इसका फ़ायदा ये होता है कि सबसे बड़ा फ़ायदा कि मोटर के अंदर रस्टिंग आने नहीं देता। जो मोटर के अंदर के जो पार्ट हैं वो आपको बिल्कुल भी मतलब गंजे हुए या फिर जंग खाए हुए या फिर रस्टिंग वाले आपको नहीं मिलेंगे। तो कूलेंट का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि मोटर के अंदर कभी भी रस्टिंग नहीं आती है। लेकिन मोटर के बाहर से तो आती है, क्योंकि बाहर से कोई कूलेंट होता ही नहीं है, बाहर से पानी आता है, इसीलिए ये पहला काम है। दूसरा काम ये है कि मोटर को ठंडा रखने के भी काम आता है। तीसरा काम ये है कि ये पानी को ज़्यादा उबलने नहीं देता, इसलिए इसकी ज़्यादा भाप बनती नहीं है। और मोटर के अंदर एक बार कूलेंट डालेंगे तो ये कभी भी ख़त्म नहीं होता है। पानी लगभग छः साल में दस साल में ख़त्म हो भी सकता है, लेकिन कूलेंट कभी भी ख़त्म नहीं होता है, क्योंकि इसकी भाप बनने का चांस बहुत कम है। ये बॉइलिंग पॉइंट जो होता है उसका हाई होता है, ठीक है। ये दूसरा काम है। और तीसरा जो काम है वो तो मैं भूल ही गया। और तीसरी बात यह है कि चलो motor को ठंडा रखता है और बाकी कुछ नहीं है, तो कूलेंट डालने से motor को कोई भी नुकसान नहीं है, तो आप बिंदास्त motor के अंदर कूलेंट डाल सकते हैं। यहाँ तक जो लाड़ा वाली motor आती है तो लाड़ा के अंदर खुद कूलेंट आता है, मैंने देखा है कंपनी से ही कूलेंट आता था। अब कुछ motor में आता है और कुछ motor में नहीं, ये तो मुझे कुछ नहीं पता कि कौन सी motor में आता है, लेकिन लाड़ा के motor में एक दो बार हमने देखा है कि कंपनी से ही कूलेंट आता है, तो इसके बेनिफिट बहुत ज़्यादा हैं। और तीसरा जो होता है पानी, पानी जो होता है वो नॉर्मल बात है। अगर आप पानी यूज़ करना चाहें तो गंदा पानी ना यूज़ कीजिएगा, क्योंकि गंदे पानी से क्या होता है कि motor के बुशिंग और बेरिंग खतरे में आ जाते हैं। अगर पानी यूज़ करना है तो आपका किसी और प्लांट का या फिर बिसलरी वाला अगर यूज़ करेंगे तो और भी बेहतर हो जाता है। और भी उससे बेहतर ये होता है कि आप अगर कूलेंट यूज़ करेंगे तो और भी बेहतर होता है। लेकिन कभी भी motor के अंदर ऑयल का इस्तेमाल ना कीजिएगा, क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा नुकसान है। ये तो सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। चलिए दोस्तों, अब इस video को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। ऐसे इंफॉर्मेटिव टॉपिक देखने के लिए आपको हमारे चैनल को Subscribe करना होगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में, तब तक take care and good bye.